मटर पनीर और पालक पनीर तो हम अक्सर बनाते हैं, लेकिन इस बार पनीर को आप चने की दाल के साथ बनाएं, बहुत ज़्यादा अमेजिंग लगता है। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले चने की दाल को भिगो के रख दीजिए कम से कम 2 घंटे के लिए। तो यहाँ मैं पैन में ऑयल गरम कर ले रही हूँ। इसमें मुझे पनीर को फ्राई करना है। तो पनीर को हम फ्राई कर लेंगे। आप चाहे तो Pressure Cooker में भी फ्राई कर सकते हैं, जिसमें हमें ये पूरी रेसिपी बनानी है, या फिर अलग से पैन में भी फ्राई कर सकते हैं। तो पनीर को इस तरह कट कर लेना है 2 से 2-2.5 सेंटीमीटर क्यूब में, और इन्हें थोड़ा सा लाइट ब्राउन होने तक फ्राई करना है। पनीर फ्राई होने के बाद हम इसे साइड में रख लेंगे। फिर हम लेंगे एक Pressure Cooker. तो Pressure Cooker पे हम यहाँ पे डाल रहे हैं ऑयल। आप कोई भी वेजिटेबल ऑयल डाल सकते हैं। फिर हम डालेंगे यहाँ कुछ खड़े मसाले, जैसे कि तेज पत्ता, दालचीनी, सूखी लाल मिर्च, लौंग और बड़ी इलायची। इन सभी को थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। फिर हम इसमें ऐड करेंगे प्याज। यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज चॉप करके डाला है। इसे भी हम गोल्डन फ्राई होने तक फ्राई करेंगे। फिर यहाँ पे मैंने डाला है जिंजर गार्लिक पेस्ट। तो आप पेस्ट भी बना सकते हैं, पर मैंने ये हाथ से कूट के डाला है। इन सभी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे। फिर यहाँ ऐड करेंगे मसाले। तो यहाँ मैंने डाला है हल्दी, लाल मिर्च पाउडर और फिर टमाटर। तो यहाँ मैंने एक टमाटर लिया है मीडियम साइज़ का। आप जिस क्वांटिटी में बना रहे हैं तो उसी क्वांटिटी में सारे सामान को लेंगे।
तो थोड़ा सा पानी डाल के यहाँ पे हम सभी चीज़ों को पका लेंगे जब तक कि हमारे टमाटर अच्छे से पक ना जाएं और तेल ना छोड़ दें। फिर यहाँ हम ऐड करेंगे अपनी सोक्ड दाल, या जो दाल हमने जो भिगो के रखी थी 2 घंटे पहले, उसका पानी हम निकाल के यहाँ पे ऐड करेंगे और इसे कम से कम 3 मिनट तक ऐसे ही फ्राई करेंगे। फिर यहाँ हम ऐड करेंगे सॉल्ट, नमक स्वाद के अनुसार। तो यहाँ मैंने डाला है रॉक सॉल्ट, आप कोई भी सॉल्ट डाल सकते हैं जो भी आप रोज़ खाने में इस्तेमाल करते हैं। थोड़ी देर इसे ऐसे ही पकने देंगे। फिर यहाँ ऐड करेंगे हम पानी। तो पानी आप उसी क्वांटिटी में ऐड करेंगे जैसे आप बाकी सब दाल पकने के लिए जितना पानी ऐड करते हैं। फिर यहाँ लेट लगा के पकने देंगे सीटी लगने तक। तो कम से कम 2 से 3 सीटी लगने के बाद हम इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। फिर उसके बाद Pressure Cooker ओपन करेंगे। तो यहाँ हमारी दाल पक चुकी है। इसके बाद हम गैस को फिर ऑफ ऑन कर देंगे और यहाँ हम ऐड करेंगे अपने फ्राइड पनीर। मीडियम फ्लेम में आप गैस को इसे पकने देंगे कम से कम 3 से 4 मिनट तक। फिर आप हरे धनिया से इसे गार्निश कर सकते हैं। तो यहाँ सभी चीज़ें पक गई हैं। अब बारी आती है सर्व करने की। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा धनिया ऊपर से अलग से भी गार्निश किया है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए इस रेसिपी को, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है।